Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत ही अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। तो चलिए इस स्लीव्स को बनाना स्टार्ट करते हैं। खूबसूरत सा स्लीव्स है जो कि बना के तैयार करने वाले हैं। तो इसका लंबाई हमने ली है सत्रह इंच और इसकी चौड़ाई है सेवन पॉइंट फाइव इंच। अब यहाँ से हमें थ्री पॉइंट में एक मार्क कर लेनी है और इसे ऐसे ही मार्क करते हुए इसे ट्रायंगल शेप में शेप दे देनी है। अब शेप देने के बाद यहाँ पर इसे कटिंग कर लेते हैं। अब कटिंग करने के बाद यहाँ पर छोटा सा कट लगाएँगे। मिडिल पॉइंट में भी छोटा सा कट लगाना है और यहाँ से हम प्लेटेस उठाते हुए इसे अच्छे से लगा लेंगे। तो देखिए यहाँ पर जहाँ तक हमारा प्लेटेस हम लगा रही हूँ तो यहाँ तक हमें कट लगी है, तो यहाँ तक ही हमें प्लेटेस डालनी है। तो हमने थोड़ी सी ज़्यादा छोड़ दी है। अगर आपका पास ऐसे ही प्लेटेस आप डालते हो और यहाँ पर थोड़ी ज़्यादा अगर छोड़ देते हो तो वो जब आप स्लीव्स रेडी करेंगे वो काफ़ी अच्छे से तैयार हो जाएगी और दिक्कत भी नहीं आएगी। कितने बार दिक्कत हो जाती है तो इसीलिए हमने यहाँ पर वन इंच छोड़ दी है। अब सेम प्रोसेस फॉलो करते हुए दूसरे साइड में भी हमें ऐसे ही प्लेटेस डाल लेनी है। तो हमने दूसरे साइड में इस प्लेटेस को डाल ली है। अब यहाँ पर अच्छे से प्रेस करते हुए इसे स्टिचिंग कर लेंगे। तो स्टिचिंग करने के बाद ऊपर के साइड में भी इसे स्टिचिंग कर लेनी है। उसके बाद यहाँ पर जो बची हुई फैब्रिक है उसे कट कर देंगे। अब कट करने के बाद यहाँ पर हम जो नीचे के साइड पट्टी बनाएँगे उसके लिए ऐसे ही डेढ़ इंच लगभग चौड़ाई पट्टी ले लेनी है। थोड़ी सी ज़्यादा लंबे में इस पट्टी को लेनी है क्योंकि जब हम इसको पट्टी तैयार करेंगे छोटे-छोटे पीस में वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर लगेंगे। तो यहाँ पर जो इसके लंबाई है तो वो काफ़ी आप ज़्यादा ले लेने चाहिए। तो यहाँ पर देखिए मुंह के तरफ भी हम इसे स्टिचिंग कर दी है। अब ऐसे ही तरीके से आप अगर पलटते हो तो काफ़ी अच्छे तरीके से पलट भी जाती है और ये तुरंत ही हो जाती है। कई बार इतना प्रॉब्लम होता है, आप सुई धागा के मदद से जो यहाँ पर पलटने की कोशिश करते हो तो कई बार आप अगर बिगनर हो, न्यू हो तो आप इस तरीके से पलटना को, पलटने को अगर आप कोशिश करेंगे तो वो काफ़ी अच्छी तरीके से पलट पाएंगे। तो देखिए यहाँ पर हम इसको पलटने के बाद यहाँ पर आयरन के सहायता से इसे अच्छे से सेट कर लेंगे। अब सेट करने के बाद ढाई इंच लंबाई इस पट्टी को हम कटिंग करेंगे। अब कटिंग करने के एक साथ कटिंग करने से आपको काफ़ी अच्छे से टाइम मैनेजमेंट हो जाती है। तो इसके लिए हमने पहले अच्छे से हर पट्टी को अच्छे से फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के लिए यहाँ पर ऐसे ही पकड़ते हुए इसे अच्छे से माप करते हुए इसे कटिंग कर लेंगे। तो एक साइड हमने चलिए फटाफट से कटिंग कर लेते हैं, उसके बाद दूसरे साइड में भी इसे कटिंग कर लेनी है। अब कटिंग करने के बाद देखिए यहाँ पर ढेर सारी पट्टी हमारा एक साथ ही कटिंग हो चुकी है। तो ये सब छोटे छोटे टिप्स आप अप्लाई करते हुए अपने जो भी, अपने जो आप जो स्टिचिंग कर रही हो वो काफ़ी कम समय में बना पाएंगे। यहाँ पर मिडिल पॉइंट में भी हम एक सूता के मदद से, धागा के मदद से यहाँ पर गिर दे दे रही हूँ। ये ये गिर्द अगर आप देते हैं तो वो काफ़ी अच्छे तरीके से इसका लुक उभर आती है। तो यहाँ पर हम गिर्द दे दे रही हूँ, तो हर एक हर एक पट्टी में ऐसे ही गिर्द दे के इसको तैयार कर लेनी है। अब यहाँ पर एक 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 पट्टी रखते जाएंगे और इसे स्टिचिंग करते जाएंगे। आप अगर चाहो तो पेपर पेस्टिंग भी ले सकते हो। तो यहाँ पर हमने सिंपल जो खाता के पत्ते होता है उसको सहायता से इसको हम लगाना स्टार्ट कर रही हूँ। तो ऐसे ही आपको भी इसे लगाना स्टार्ट कर देनी है, एक के पर एक रखते जाए और इसे स्टिचिंग करते जाए। तो यहाँ पर ऐसे ही काफ़ी आसान तरीके से काफ़ी खूबसूरत खूबसूरत चीज़ें आप सब सीख सकते हो। तो गाइस अभी तक भी वीडियो के लाइक नहीं किए हो तो प्लीज़ वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना और वीडियो नए चैनल में नए हो तो चैनल के सब्सक्राइब जरूर करना और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर से दबाइएगा। आप जब भी हम नए नए वीडियो अपलोड करेंगे सबसे पहले मिले आपको। तो देखिए यहाँ पर हमने इस सारा पट्टी को लगाने के बाद यहाँ पर स्टिचिंग कर रही हूँ। अब स्टिचिंग हो चुकी है हमारा लगभग। इसके बाद जो बची हुई फैब्रिक है उसे कट करके निकाल देंगे। ऐसे ही इसे कट करके निकाल के अच्छे से फिनिशिंग दे देनी है दोनों साइड। फिनिशिंग देने के बाद दो हमने चौड़ाई पट्टी तैयार करेंगे। तो चौड़ाई पट्टी तैयार करने के लिए सेम माप में हम इसको कटिंग करेंगे। चौदह इंच लंबाई और दो इंच चौड़ाई। अब हमें ऐसे ही हल्की सी फोल्ड करनी है, दोनों साइड हल्की सी फोल्ड करते हुए इसे स्टिचिंग कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर स्टिचिंग करने के बाद एक खूबसूरत सा पट्टी तैयार हो जाएगी। तो ऐसे ही पट्टी हमें दो चाहिए होगा, तो दोनों पट्टी ही पेपर पेस्टिंग लगाते हुए इस पट्टी को हमने तैयार कर ली है। अब मिडिल पॉइंट से एक मार्क लगाएंगे और ये जो हमारा डिज़ाइनर पट्टी के है उसमें भी हम मिडिल पॉइंट में मार्क लगाएंगे, जो कि काफ़ी आसान तरीके से इसको जो नाप होता है वो परफेक्ट तरीके से बैठ जाएगी। तो देखिए यहाँ पर परफेक्ट तरीके से बैठ गई है। उसके बाद ऊपर से रखते हुए इसे स्टिचिंग कर लेंगे। तो दोनों ही पट्टी हमें अच्छे से बिठाना है और इसे स्टिचिंग कर लेनी है। तो देखिए यहाँ पर जो इसका नाप है वो काफ़ी अच्छे तरीके से मिल चुकी है। अगर आप भी ऐसे ही मिडिल पॉइंट में नाप कर करते हो तो वो काफ़ी अच्छी तरीके से मिल जाती है। अब यहाँ पर दोनों साइड जो हमारा फाँका फाँका सा लग रही है तो उसको कवर करने के लिए ऐसे ही दोनों पट्टी अच्छे से एक साइड हम फोल्ड करते हुए स्टिचिंग कर लेंगे। छोटी छोटी पट्टी ले लेनी है। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे कितना दूरी हमें मेजरमेंट चाहिए होगा। अब हमें इस पेपर पेस्टिंग को उतार लेनी है और यहाँ पर स्टिचिंग करेंगे। तो नीचे के ओर इस पट्टी को रखेंगे और जहाँ जितना हम फोल्ड करते हुए स्टिचिंग किया था उसको ऐसे ही अंदर के साइड ले लेनी है और चौकोन शेप में शेप करते हुए इसे स्टिचिंग कर लेनी है। तो देखिए यहाँ पर इसे भी रेडी कर ली है। तो दोनों साइड ऐसे ही इसे पट्टी को लगा लेनी है। उसके बाद देखिए यहाँ पर तैयार हो चुकी है। अब हमें और एक खूबसूरत सा design बनाएंगे। तो design बनाने के लिए चौड़ाई हमने थ्री इंच एक लंबाई सा पट्टी ले ली है। उसके बाद ऐसे ही थोड़ी सी फोल्ड करते हुए इसे स्टिचिंग कर लेंगे और एंड साइड में भी स्टिचिंग करते हुए इसे स्पोक के सहायता से पलट लेनी है। अगर आप सुई धागा के मदद से पलटना चाहते हो तो वो भी पलट सकते हो। तो यहाँ पर पलटने के बाद यहाँ पर हमारा जो स्पोक है वो कटिंग करके इसको निकाल लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारा जो स्पोक है वो निकल चुकी है। उसके बाद यहाँ पर आयरन के सहायता से अच्छे से चिपकाते हुए इसे सेट कर लेनी है। पहले हम एक बार फोल्ड करेंगे, उसके बाद ऐसे ही फोल्ड करते हुए इसे स्टिचिंग कर लेंगे। तो जितना हमारा जितना लंबा पट्टी है उतना सारा लंबा में इस पट्टी को अच्छे से ऐसे ही फ्रिल डाल लेनी है। मिडिल साइड से स्टिचिंग करते हुए तो देखिए इतना सारा फ्रिल हमें चाहिए होगा तो मिडिल पॉइंट से इसे कटिंग कर लेंगे। अब हमारा जो मेन, हमारा जो मेन स्लीव्स है उसको दोनों साइड अच्छे से इस प्रेस करते हुए इसे बिठा लेनी है। अच्छे से प्रेस करते हुए बिठाने के बाद ऊपर और नीचे के साइड जोड़ने के बाद इसे स्टिचिंग करना स्टार्ट कर देंगे। तो सीधा ही स्टिचिंग ये काफ़ी अच्छे से हो जाती है। अब स्टिचिंग करने के बाद यहाँ पर जो बची हुई फैब्रिक है उसे कटिंग कर लेंगे। अब दोनों साइड कटिंग करने के बाद यहाँ पर जो हमारा मिडिल साइड है वो अच्छे से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर नाप कर लेंगे कितना दूरी तक हमारा जो ये sleeves बन के तैयार होगी उसको हम अच्छे से नाप कर लेंगे। नाप करने के बाद देखिए यहाँ पर हमें चाहिए होगा तो यहाँ पर ही हमें मिल चुकी है। अब यहाँ पर से मिडिल साइड से इसे स्टिचिंग करना स्टार्ट कर देंगे। अब दोनों साइड ही हमें मिडिल साइड से स्टिचिंग करना स्टार्ट कर देनी है। तो देखिए एक साइड हमने मिडिल साइड से स्टिचिंग करना स्टार्ट कर दूसरे साइड में भी इस पट्टी को लगा कर तैयार कर लेते हैं। तो देखिए गाइस यहाँ पर दोनों साइड हमने इस पट्टी को लगा के तैयार कर ली है। अब यहाँ पर सुई धागा और छोटे-छोटे गोल्डन कलर के मोती के सहायता से खूबसूरत सा और भी एक design क्रिएट करेंगे। तो नीचे के ओर से इस सुई धागा को लेनी है। तो देखिए यहाँ पर हमने नीचे के ओर से सुई धागा को ले ली है। अब यहाँ पर दोनों साइड के कॉर्नर से अच्छे से इसे लॉक करेंगे। तो सुई धागा के मदद से इसे अच्छे से लॉक कर देनी है। और यहाँ पर गोल्डन कलर के जो मोती होता है, आप कोई भी कलर यूज़ कर सकते हो। आप चाहो तो यहाँ पर रेड कलर भी यूज़ कर सकते हो। तो हमने यहाँ पर गोल्डन कलर के मोती यहाँ पर ले ली है और ऐसे ही इसे अच्छे से स्टिचिंग कर लेंगे। अब हमें दूसरे साथ दूसरे में, दूसरे फ्रिल के साथ भी इसे अच्छे से टाका लगाएँगे और ऊपर के तरफ़ खींचते हुए एक design बन के तैयार हो जाएगी। और यहाँ पर भी हमें गोल्डन जो मोती होता है उसको सहायता से इसे कम्प्लीटली कर लेंगे। तो ऐसे ही design बना के क्रिएट करेंगे और मिडिल पॉइंट में आप देख रही हो उसमें भी मोती लगाएँगे थोड़ी सी बड़ा साइज़ में। तो देखिए कितना खूबसूरत से इस स्लीव्स बन के तैयार हो चुकी है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो के लाइक करना। Thanks for watching my.